आज GUWAHATI के रेलवे स्टेशन पर हमने जाकर लोगों से पूछताछ की और लोगों से जाना कि दो हज़ार उन्नीस का प्रधानमंत्री कौन बनेगा।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत यादव और आप देख रहे हैं न्यूज़ लिस्ट। और मैं इस वक्त मौजूद हूं GUWAHATI रेलवे स्टेशन पर, जहां पर हम लोगों से जानेंगे कि किसके सर पर होगा ताज और कौन बनेगा प्रधानमंत्री। तो चलिए जानते हैं कौन बनेगा प्रधानमंत्री।
और राहुल गांधी बनेगा तो अच्छा होगा।
अच्छा, क्यों बनेगा राहुल गांधी?
हाँ, क्यों बनेगा? अभी हम लोग केरला में जाएगा तो जागीरोड में आना है, तो इतना गैदरिंग है इधर, पंद्रह बीस हज़ार आदमी है, जाने का ट्रेन नहीं है।
हाँ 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 हाँ
अभी हम लोग का कोई सुरक्षा नहीं है जाने में।
हाँ लेकिन लोगों का तो कहना है कि यहाँ पे यहाँ से पीएम मोदी बनेंगे।
वो तो कुछ भी का मर्जी है, हम लोग का मर्जी है राहुल गांधी के लिए।
नहीं, आप चाहते हो कि राहुल गांधी जी पीएम बने।
राहुल गांधी राहुल गांधी हाँ, पी एम बने।
तो चलिए आगे और कुछ लोग हैं, उन लोगों से भी जानेंगे कि कौन बनेगा प्रधानमंत्री। तो आप ये बताइए कि इस बार कौन बनेगा प्रधानमंत्री?
नरेंद्र मोदी श्योर, पक्का बनेगा।
पक्का? कैसे?
आप लोग आएंगे?
नहीं, रोक नहीं लगाएंगे हम हम मतलब कुछ लोग भी चाहते हैं कि पीएम मोदी बने, लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि राहुल गांधी पीएम बने।
<laughs> नहीं नहीं, हाँ हाँ, तो उनको बनने दीजिए, उनको और कहीं का बनने दीजिए।
हाँ,
हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, नरेंद्र मोदी और केवल नरेंद्र मोदी।
नरेंद्र मोदी। तो आप ये बताइए, पिछले पाँच सालों में पीएम मोदी ने क्या क्या किया?
पीएम ने पिछले पाँच सालों में भारतीयों के भय मन से भय निकाल दिया है।
हाँ हाँ हाँ, क्या भय निकाला है?
कमजोर सरकार का भय। पिछली सरकार कमजोर सरकार थी, मौनी बाबा की सरकार थी, मनमोहन मौनी बाबा की सरकार थी, वो बहुत कमजोर थे।
कैसे कैसे कमजोर? मनमोहन सिंह के। हाँ, वो कमजोर थे। कैसे?
कैसे क्या, अब देखिए पाकिस्तान के साथ जो अभी हुआ हादसा, वैसा पहले भी हुआ है, लेकिन उसके खाली बात हवा हवाई का किला फोड़ा गया और कुछ नहीं हुआ है।
हाँ, पहले हुआ है इंद लेकिन कुछ लोगों का कहना है कि जो पाकिस्तान में बम गिराए गए थे तो उसमें पाकिस्तान का कोई भी आदमी नहीं मारा गया। कुछ लोगों का।
और कुछ का ये भी तो कहना है कि बहुत मारा गया, आधा गिलास भरा है और आधा गिलास खाली है।
हाँ, ढाई सौ मारे गए। खाली खाली।
जो खाली समझते हैं उनको खाली समझ दीजिए, अपने भरा हुआ समझ रहे हैं। आप क्या समझते हैं?
मैं तो मतलब जो युवा वोटर है।
बस आप भरा ही समझिए। <laughs>
और आप ये रोजगार के बारे में क्या कहना चाहते
देखिए रोजगार तो ऐसे ऐसा तो है नहीं कि आज वो आया और कल ही काम हो गया।
हैं? लेकिन पीएम मोदी ने जब दो हज़ार चौदह में चुनाव हुए थे तब खुद वादा किया था कि दो दो करोड़ युवाओं को रोजगार दिया जाएगा।
ऐसा जो भी आएगा वो कहेगा।
तो मतलब एक तरह से वो जुमला था चुनावी।
ये तो देखिए बहुत जुमला होता भी है।
और पंद्रह लाख भी बोला था।
हाँ, पंद्रह लाख वो बोलते हैं और ये राहुल बाबा बोलते हैं बहत्तर हजार देंगे, ये सब जुमला है।
तो वो तो वो हाँ हाँ, वो तो किसानों के हित में बोल रहे हैं।
हाँ हाँ, किसानों के हित में देने से इतना अगर उनका बजट अगर देखा जाए बहत्तर हज़ार के हिसाब से, तो भारत का जो बजट है ना, इंडिया का, अपने देश का, वो उससे ज़्यादा उससे ज़्यादा ये ये हो जाएगा।
हाँ।
देगा कहाँ से?
राम मंदिर के बारे में आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
राम मंदिर तो कभी सुलझेगा ही नहीं, हमको ऐसा लगता है, क्योंकि ये जब तक राम मंदिर रहेगा तब तक ये चुनाव होता रहेगा।
क्या? हाँ, वो बात सही है आपकी, लेकिन बीजेपी जब भी चुनाव लड़ती है तब एक तरह से राम मंदिर का ही मुद्दा उठाती है।
हाँ, उठाती है और ये उठाएगी, लेकिन हमको नहीं लगता कि ये कभी देखने में होगा।
देखो, हाँ, यूपी में जैसे विधानसभा चुनाव हुए थे और दो हज़ार चौदह में लोकसभा चुनाव हुए थे, तो दोनों चुनावों में बीजेपी ने यही मुद्दा बनाया था, बीजेपी की सरकार आती है तो राम मंदिर बनेगा।
बीजेपी की सरकार आती राम मंदिर, लेकिन ये इससे जब तक ये हिंदू मुस्लिम राम मंदिर और बाबरी मस्जिद और ये नेता मंत्रियों का जब तक है, इन लोग की खाली ये अपना वोट बैंक है ये।
तो राम राम के नाम पर वोट क्यों मांग मांग रहे हैं पीएम मोदी?
क्योंकि हम पब्लिक मूर्ख है, हम पब्लिक मूर्ख है, इसीलिए उनको देते हैं।
पब्लिक मूर्ख है तो ये यानी मतलब पीएम मोदी मूर्ख बनाते हैं।
नहीं नहीं नहीं, मूर्ख तो देखिए सभी बना रहे हैं, मोदी ही नहीं, मोदी भी बना रहे हैं और कांग्रेस भी बना रहे हैं और जो आएगा वो बनाएंगे, लेकिन इससे हम लोग अपनी जिम्मेदारियों से बच ही नहीं सकते।
हाँ
हम लोग को वोट देना है, अगर नहीं देंगे तो ये और ज़्यादा खराब बदतर स्थिति होगी।
हाँ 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 हाँ
इससे बेटर कोई ऑप्शन, ये अगर नोटा दी इसका मतलब ये खराब में सबसे अच्छे मोदी है।
हाँ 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 हाँ। तो इस बार क्या पीएम राहुल बन राहुल गांधी बनने के काबिल हैं?
राहुल गांधी तो कभी बनने के काबिल नहीं होंगे
क्यों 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 क्यों?
वो तो ऐसा मेरे को, मेरा व्यक्तिगत विचार है, मैं नहीं मानता हूं कि वो इस काबिल है, उनमें क्षमता नहीं है।
लेकिन मेरे लेकिन मेरे हिसाब से जैसे यूपी में जो एक तरह से लोकसभा सीट सबसे ज़्यादा यूपी में अस्सी लोकसभा सीटें, तो उसमें अखिलेश यादव और मायावती का एक तरह से गठबंधन हो चुका है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है, मेरे ख्याल से, कि बीजेपी का वहाँ से सुपड़ा साफ हो सकता है, क्योंकि सबसे ज़्यादा है।
देखिए तो ये तो रिजल्ट बताएगा, अनुमान लगा सकते आप, हम भी सब, हो सकता है कि वहाँ से कम भी मिले, हो सकता है, लेकिन ऐसा अंदाज लगा रहे हैं कि सरकार बीजेपी ही बनाएगी, भले ही पिछली बार से या कुछ कम आए या ज़्यादा आए, लेकिन अभी लहर जो हवा चल रही है मोदी की लहर है, और मेरी शुभकामना है बीजेपी के साथ में।
हाँ, वो बात सही है आपकी। हाँ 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 मोदी जी की मोदी जी की चल रही है। चलो, अच्छी बात है।